बच्चो मैं अनाज लाने के लिए बहाद जा रही हूँ तुम दोनों गोसले के अंदर ही रहना कही बाहर मत जाना मैं जल्दी वापस आउंगी हाँ ममी थोड़ी दूर आने पर लाडो को एक शिकारी चिल शिकार की तलाश में घुमता हुआ दिखाई देता है अरे बापरे ये तो मेरी ही तरफ आ रहा है मुझे कहीं पर छुपना होगा लाडो पास वाले एक बड़े इसे पेड़ के पत्ते के पीचे चुप जाती है वहाँ पर पहले से ही कालू कववा और मीनु मोसी चुपे हुए थे अरे कालू बहिया और मीनु मोसी आप यहाँ पर कैसे शुआ अरे पागल सरा दीरे बोल एक शिकारी चिल शिकार के तलाश में आसपासी बटक रहा है हाँ इसलिए हम यहाँ पर छुपे बेटे है शिकारी चिल वहाँ से चला जाता है लाडो, कालू और मीनू मोसी वहाँ से बहार आ जाते है अरे लाडो तुम अकेली बाहर क्या कर रही हो क्या तुम्हें नहीं पता शिकारी चिल बच्चों को मार कर खा रहा है हाँ कालू भाईया मुझे पता है लेकिन मैं क्या करू घर का सारा अनाच तो खतम हो गया है बच्चे भी बहुत भूके है इसलिए मुझे इस तेज बारिश में बाहर आना पड़ा हम दोनों भी अनाच लाने के लिए बाहर आये थे कालू पश्चिम की तरफ और मैं पूरव की तरफ गई थी मुझे थोड़ा अनाच मिल गया लेकिन कालू को नहीं मिला क्या तुम्हे अनाच मिल गया लाडो नहीं मीनो मोसी मैं अभी अभी तो बाहर आई हूँ मुझे अभी अनाच दूनने के लिए जाना है अच्छा हुआ आप दोनों मुझे मिल गये अब मैं उत्तर दिशा में अनाच दूनने के लिए जाती हूँ कालू भीया आप मेरी एक मदद कीजिए आप घर जाते जाते एक बार मेरे घर होकर आना देखना की बच्चे ठीक है या नहीं हा लाडो तुम चिंता मत करो तुम्हारे वापस आने तक मैं बच्चों के पासी रहूँगा आपका बहुत बहुत शुक्रिया कालू भीया मैं आते आते आपके लिए भी अनाच लाओंगी लाडो तुम उत्तर दिशा में ज्यादा अंदर मत जाना वहाँ पर शिकारी चीन और गितों का अड़ा है हाँ कालू भीया मैं अपना ख्याल रखूंगी तीनों अपने अपने रास्ते चले जाते है लाडो अनाच की खोज में बहुत अंदर तक आ गई थी उसे पता ही नहीं चला कि वो शिकारी चीलों के इलाके में आ गई है थोड़ा और आगे आने पर वही चील लाडों का रास्ता रोक लेता है आखितकार मुझे शिकार मिल ही गया चोटा ही सही मेरे पेट के आग थोड़ी तो शान्त होगी चील भहिया मुझे खाने से पहले आप मुझे पर एक एहसान कीजिए हाँ बोलो मैं अनाच की कोज में मेरे बच्चो को अकेले घर पर छोड़ कर आई हूँ वो बहुत भूके है एक बार ये अनाच मुझे मेरे बच्चो को खिलाने दीजिए मैं वादा करती हूँ मैं वापस जरूराऊंगी आप उझे पहाड़ी पर मेरा इंतजार करना मैं जा कर आती हूँ चिल को लाड़ो पर दया आ जाती है चिल लाड़ो की बातों में आ जाता है अच्छा अच्छा ठीक है बच्चो के खातिर मैं तुम्हें जाने दे रहा हूँ लेकिन याद रखना अगर तुम वापस नहीं आई तो मैं तुम्हें कैसे भी करके ढून लूँगा और तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे बच्चो को भी खा जाऊंगा मैं ज़रूर वापस आऊंगी थोड़ा अनाज अपने साथ लेकर लाड़ो अपने घर की तरफ निकल परती है थोड़ी दूर आने पर एक शिकारी की लाड़ो का रास्ता रोक लेता है लगता है इस इलाके में तुम गलती से आ गई हो कोई बात नहीं अच्चा हुआ आज मेरे मालिको बहर दिनों बाद एक चिडिया खाने को मिलेगी अरे आपने थोड़ी देर कर दी अगर थोड़ी देर पहले आप मुझे पकड़ लेते तो मैं आपके मालिक को मुझे खाने देती तुम कहना क्या चाहती हो थोड़ी देर पहले ही एक दूसरे चिलने मुझे खाने के लिए रिजर्वेशन करके रखा है वो बहुत डरावना और बहुत भयानक है मैं मेरे बच्चों को खाना किला कर वापस उसके पास जाने वाली हूँ वो मेरा उची पहाड़ी पर इंतजार कर रहा है मेरे मालिक से ज्यादा डरावना और ताकतवर शिकारी और कोई नहीं हो सकता अगर ऐसा है तो अपने मालिक से जाकर कह दो पहले जाकर उस चील के साथ दो दो हाथ करे उसे हराने के बाद वो मुझे खा सकते है मैं अभी मेरे मालिक को ये बात बता कराता हूँ लाडो गित को भी अपने बातों में फसा लेती है गित वहां से चला जाता है लाडो भी अपनी घर की तरफ निकल पड़ती है इदर कालो अपने घर आ गया था और लाडो के बच्चों की तरफ जाने ही वाला था के तभी कहा जा रही है सवारी आये नहीं कि फिर से जाने लगे लाडो अपने बच्चों को अकेला घर पर छोड़कर बाहर अनाज लाने के लिए गई है वो वापस आने तक मैं बच्चों के साथ ही रहूंगा ऐसा मैंने लाडो को कहा था मैं वही जा रहा हूँ एहहहहह बड़े आये जाने वाले आपने क्या दूसरों के बच्चे संबालने का ठेका लिया है चुपचाप घर में बैठो कही पर जाने की कोई जरूरत नहीं है भाईया मा कब आएगी मोनू डरो मत मा आती ही होगी भाईया मुझे बहुत बूक लगी है बारिश बहुत ज्यादा तेज थी तभी लाडों के घोसले में पानी जमा होने लगता है मोनू हमें जल्दी से बहार जाना होगा नहीं तो हम पानी में डूक जाएंगे दोनों वहाँ से निकल कर मेनो मोसी के घर आ जाते है मेनो मोसी उन्हें खाना किला देती है कित अपने मालिक के पास आ जाता है और उन्हें दूसरे चिल के बारे में बता देता है अच्छा तो ऐसी बात है चलो उस चिल को समझा कर आते है अरे तुम दोनों कौन हो क्यों रे चिल के बच्चे खुद को बड़ा ताकतवर समझता है जरा देखे तो तुझ में कितना दम है जैसे देशे करके अपनी जान बचाकर लाडो अपने गोसले की पास आ जाती है गोसले में जमा हुआ पानी देखकर लाडो बहुत डर जाती है बच्चे भी गोसले में नहीं थे लाडो चिडिया रोने लगती है तबी वहाँ पर मीनु मौसी आ जाती है अरे लाडो क्या हुआ तुम ड्रोक क्यों रही हो लाडो सारी घटना मीनु मोसी को बता देती है जब मैं घर वापस आई तब देखा कि गोसले में पानी जमा हुआ है बच्चे भी गोसले में नहीं है पता नहीं मेरे बच्चे कहां गए लाडो तुम डरो मत, तुमारे बच्चे सुरक्षित है वो थोड़ी देर पहले ही मेरे पास आये थे मैंने उन्हें खाना खिला दिया है और दोनों बच्चे अभी सो रहे है मौसी, मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी आपका बहुत बहुत शुक्रिया कालू भी अपनी पत्नी से आग बचा कर चुपके से वहाँ पर आ जाता है मुझे माफ कर दो लाडो, गोरी ने मुझे बच्चों के पास नहीं आने दिया लाडो कालू को भी सारी घटना बता देती है अब मुझे जाना होगा, आप मेरे बच्चों का ख्याल रखना अगर मैं वापस नहीं गई, तो वो चील मुझे डूनते डूनते यहां पर आ जाएगा और मेरे साथ मेरे बच्चों को भी लाडो, तुम दरो मत, हम राजा जी के पास चलते हैं वो इसमें हमारी जरूर मदद करेंगे तीनों वहाँ से निकल कर, राजा जी के पास चले आते हैं लाडो, तुम चिंता मत करो, हम सब तुम्हारे साथ है चलो, मेर और सिपाही, तुम्हारे साथ चलते हैं और उन बदमाश्ची लोग को सबक सिकाते हैं सारे वहाँ से निकल कर, उची पाहडी पर पहुँच जाते हैं और देखते हैं तो क्या? दोनों चिल और गिध्ध आपस में चगड़ा करके, जक्मी होकर जमिन पर पड़े हुए थे अरे वा, लगता है इन्होंने आपस में ही चगड़ा कर लिया लाडो इस होश्यारी का सारा क्रेडिट में तुमको देता हूँ तुमने अपनी होश्यारी से इनको आपस में ही लड़वा दिया सब लाडो की वावा कर रहे थे